आज हम आलू और चीज़ के बहुत ही यम्मी बॉल्स तैयार करने वाले हैं। ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं। आप भी इस रेसिपी को घर पर ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए हम दो उबले हुए आलू लेंगे। यहाँ पर हमने आलू को मैश कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पर ब्रेड क्रम्स ऐड करेंगे। यहाँ पर हम हरा धनिया भी ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को हमने यहाँ पर ऐड कर लिया है। अब इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे। यहाँ पर हम रेड चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, ओरेगेनो ऐड करेंगे। सभी मसाले ऐड करने के बाद चीज़ की बारी आएगी तो यहाँ पर हमने प्रोसेस चीज़ लिया है। प्रोसेस चीज़ हमने करीबन एक कटोरी लिया है। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद इस तरीके का टेक्सचर तैयार हो जाएगा। इसके हम छोटे छोटे बॉल्स तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे सारे बॉल्स एक एक करके तैयार हो जाएँगे। अब हम तेल को गरम करेंगे। तेल को मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से हम छोटे छोटे बॉल्स को इस तरीके से फ्राई करेंगे। धीरे धीरे डालते हुए यहाँ पर हमारे बॉल्स इस तरीके का कलर आ जाएगा। जब तक कि गोल्डन ब्राउन कलर ना आए तब तक आप इसे ज़रूर पकाएँ। तो यहाँ पर थोड़ी ही देर में दो से तीन मिनट में आपके बॉल्स तैयार हो जाएँगे। गर्मा गर्म आप इसे चटनी या फिर सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। आप भी इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें। सभी लोगों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।